यह वीडियो जो सिविल इंजीनियर्स है वो प्लस जो नॉर्मल बंदा है जो अपना घर बना रहा है जिसके आर्किटेक्ट ये इंजीनियर ने उसे ड्रोइंग दे दिये और वो ड्रोइंग पढ़के खुछ समझना चाहता है कि कितनी सरीया पढ़ने वाली है कहीं ठेके दर गलत सरिया तुने डाल रहा क्योंकि जबी भी आप ड्रोइंग लेते हो और इंजीनियर हायर करते हो तो पर विजट आर्किटेक्ट ये इंजीनियर आपको चार्ज करता है हजार रुपे इंजीनियर को देने से अच्छा आप वाली वीडियो देखिए और ड्रोइंग पढ समझा दिया था। इसमें मेजर मेजर पॉइंट समझा दिये थे आज किस चीज़ के बारेमे पढ़एंगे आज हम पढ़एंगे ELEVACIONS के बारेमें दखोए ELEVACIONS है यह इनके बारे बढ़एंगे और schedule of footing इसके बारे में बढ़ेंगे तो बिना time waste करें मैं start कर रहता हूं आपकी वीडियो तो देखिए जो यह वाला part है इसको बोलते हैं elevation जिस time पर भी आपकी footing ड़ेगी तो आप दो तरीके से footing को देख सकते हो एक आप उपर से खड़े हो के देख सकते हो और एक आप सामने से देख सकते हो जब आप सामने से भी किसी चीज़ को देखोगे तो वो कहलाता है elevation तो जो हमें drawing दे रखी है वो सामने की drawing दे रखी है इसमें देखो यह जो black black वाला part दिख रहा है आपको थोड़ा मैं zoom कर देता हूँ इसमें जो आपको यह black dots दिख रहे हैं यह यह कहें सरीया है जो अंदर की direction में जा रही है और यह जो black dots देखो नीचे एक सरीया के उपर रखे हुआ है यह वाली सरीया के उपर यह placed है ठीक है तो यह भी एक सरीया है तो जिस टाइम पर आपकी footing में बनेगी तो आपको समझ में आ रहे हलका हलका कि एक सरीया ऐसे डलेगी और एक सरीया अंदर की direction में डलेगी मतलब जो भी आपका footing mesh बन रहा है वो कुछ इस तरीके का बनेगा ठीक है अब भी देखो मैं आपको इसकी image दिखाता हूं यह देखो आपको footing दिखी रही है इसके सरीया एक ऐसी जा रही है ऐसी जा रही है और इसी के perpendicular जा रही है सरीया और आप देख रहे होगे कि यह जो सरीया है यह उपर आके इनमें जोड रही है यह सरीयां ऐई ऐसे ओडी यह सरीयी ऐसे ओड़ी तो वही आपको द्राइंग में दिखा रहा है अब पिछली जो मैं आपको दिखा थी उसमें भी देखो डिखो यह नीचे सरीय देखो नीचे वाली सरीय आई और उपर बेंड हो गई नीचे वाली सरीय और उपर बेंड हो गई वही चल रहा है आपको और वी और में दिखातों देखो यह लंबी सरीय और बेंड हो गई सरीय बेंड हो गई यही चीज देखनी होते बस फूटिंग में अगर आपको इ क्लेर है बात तो बस आपको यह आपको समझ गया कि कौनसी सरीय कहां पर लगी हुई है उसके बाद दूसरी इसमें देखने वाली बात है कि यह देखो जिस टाइम पर आपकी फुटिंग बनती है उस टाइम पर इसकी कुछ डेफ्थ भी आईगी न यह वाली कुछ डेफ्थ अब्याजाई ऐगी फुटिंग की तो इसको lang है मैं कौन सी डेप्थ के बात कर रहा हूँ लिह वाली टेप्थ जहां पर कंघ्रीय पूरा है तो यह वाली किसे भी यह क्छे किसे रही है मैं मैं पढ़ता हूँ cf1 क्या होता है आप पहले comment में लिखो एक बार cf1 मैंने बताया था combined footing 1 तो combined footing 1 का मैं schedule of footing में जाता हूँ schedule of footing मतलब जहां पर भी पूरे reinforcement की details ही है वहाँ जाओंगो और मैं पढ़ूंगो इसके वारे में चलो combined footing ये है combined footing की जो depth है मतलब d जो दे रखा है वो 22 inch दे रखा है combined footing मैंने आपको दिखाएती कैसा होती ये देखो ये है combined footing combined footing की जो ये वाली depth है ये ये दे रखी है 22 inch ओके इसमें small d होगा नहीं मैं बताऊंगा अभी small d के होता है combined footing में जो आपकी square shape की rectangular shape की footing होगी उसमें small d नहीं होगा उसके बाद क्या दे रखा है देखो footing size, footing size क्या दे रखा है 4 feet 8 inch और 8 feet 10 inch अब देखो मैं combined footing अपने map में देखूँगा कहां पे मेरे map में combined footing ये है मेरे map में combined footing तो क्या दे रखा है आपको 4 feet 8 inch इसकी breadth दे रखी है और 8 feet 10 inch के दे रखी है इसकी length दे रखी है वो ही मैं देखता हूँ देखो schedule of footing में जाके width और length 4 feet 8 inch 8 feet 10 inches clear बाद तो combined footing में मैंने depth पढ़ लिए footing का size पढ़ लिया उसके बाद देखो reinforcement reinforcement मतलब सरिया कैसे कैसे डलनी है अब देखो कितनी होती है सरीया जब आ फुटिंग बात यो तो नीचे डलती है और कितनी बार आप जब अगरे फुटेंग बाद होगे तो उसमें देख हो उपर भी सरया न है कि अपकर वाली सरी उपर वाली सरी ऊई आपर वाली सरीह होगे नीजे तो किसी मटप्र्था उपर भी मैस्ट पड़ेगा नीचे मेंस पड़ेगा तो जो हमारे हिवाले structure है, इसमें देखो, सरीय उपपर है, सरीय नीचे भी है, तो यह आपका double matched है, clear है बात, तो इसमें जो reinforcement है, top में both ways, जो आप दोगे, 12 mm की सरीय दोगे, 12, 5 मतलब 12 mm diameter, 5 मतलब diameter, at the rate, 6 inches, center to center distance, आप दोगे सरीय के बीच में, देखो, मतलब क्या इस चीज का, जैसे आपकी सरीय आपकी सरीय, top reinforcement की बात हो रही है, तो यह सरीय आपकी 12 mm की है, और इस सरीय से, इस सरीय के बीच में कितना distance होगा, 12 mm हो, sorry, change होगा, clear about यह लिखिया न, 12 mm की सरीय है, change center to center distance, 12 mm की सरीय है, change, इनके बीच में spacing होगी, center to center, इसके बाद देखो, जो bottom reinforcement है, bottom reinforcement किसमे, x direction में, x direction मतलब ही वाली, y direction मतलब जो अंदर की side जा रही है, सरीय, ठीक है, जो top है, top में both ways, मतलब, जो top में आपको सरीय दे रख किस structure में, दोनों side, इस direction में भी, इस direction में 12 mm की सरीय है, change center to center, जिसका distance है, लेकिन एक बहुत beautiful बात किसमे, कि जब आप bottom की सरीया दे रहे हो, जब आप bottom की सरीया दे रहे हो, x direction में, और y direction में, उसका भी बता रहे हो, कितने mm की सरीया देनी है, और कितनी spacing होगी इसके बीच मे क्या लेक है, 12 mm की सरीया होगी, 5 inch अपकी spacing होगी center to center, वैसे ही, y direction में भी 12 mm की सरीया होगी, और 5 inch इसकी spacing होगी center to center, इसको समझाने का तरीका, एक अब बताता हूँ मैं आपको, top जो reinforcement है, उपर वाले mesh होगिया, bottom reinforcement, नीचे वाले mesh होगिया, ये जो direction होगी, आपकी x होगी, इसमें देखो, ये direction आपकी x होगी, अंदर की direction y होगी, ये नीचे की bottom reinforcement होगी, अगर मैं इसको उपर से बंद कर दूँ, तो आपकी top reinforcement भी हो जाईगी, तो देखिए, इस वीडियो को मैं लंबा नहीं किसता हूँ, इसमें मैंने आपको एक combined footing किस तरीके से देखते हैं, और इसमें reinforcement कैसे पढ़ता, ये मैंने बता दिया, अब आप try करना, ये जो trapezoidal footing है, इसकी reinforcement detailing को समझने का, ये elevation देखके यहां से, next video मैं मैं इसको detail से बताऊँगा, thank you so much, मैं free of cost, bar bending schedule, estimation quantity, बहुत सारी चीज़े लाने वाला हूँ, तो जितने भी civil engineers fresher हैं, वो free of cost ये पूरी series और जो भी doubt आप comment section में कर सकते हैं, thank you so much, keep supporting me, good day.